आज की हमारी वीडियो थोड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज का हमारा टॉपिक किसी लिटरेरी फिगर के द्वारा नहीं लिखा गया है, बल्कि हमारा जो टॉपिक है gorillas in the mist, ये लिखा गया है एक एनिमल के ऊपर रिसर्च करने वाली महिला के द्वारा, और वो रिसर्च होता है गोरिल्लाज के ऊपर। तो जो ये बुक है gorillas in the mist, ये 1983 में पब्लिश करवाई गई थी dian fossey के द्वारा। अगर हम लोग dian fossey के लाइफ को देखें तो ये अमेरिका की रहने वाली है। 1932 में इनका जन्म होता है और आगे चल के ये प्राइमेटोलॉजिस्ट के तौर पे जानी जाती हैं। प्राइमेटोलॉजिस्ट क्या होता है कि बायोलॉजी में एक कैटेगरी होता है प्राइमेट्स के नाम से, जिसमें कि बंदर जैसा दिखने वाले सारे प्रजाति को रखा जाता है। जैसे बंदर हो गया, गोरिल्ला हो गया, लंगूर हो गया, तो ऐसे जो जानवर हैं उनको प्राइमेट्स कहा जाता है बायोलॉजी के अनुसार। और चूँकि ये गोरिल्ला पे रिसर्च कर रही थी इसलिए इन्हें प्राइमेटोलॉजिस्ट के तौर पे जाना जाता है। ये सारी चीज़ें बताने के पीछे का रीज़न ये था कि ये जो बुक है gorillas in the mist, इस बुक को उन्होंने लिखा है अपने रिसर्च के ऊपर। उन्होंने जो रिसर्च किया 1966 से लेके 1983 के दौरान, इस बीच उनका जो एक्सपीरियंसेस रहा गोरिल्लाज के ऊपर रिसर्च में, इसको उन्होंने अपने बुक में लिखा है एक डायरी राइटिंग की तरह, जिसको हम लोग आज शॉर्ट में पढ़ेंगे। अगर मैं इस टॉपिक के, इस बुक के टाइटल के अबाउट में बात करूं तो ये दो मीनिंग देता है। जैसे gorillas in the mist, अगर हम लोग इसका एक मीनिंग देखें जैसे कि वो माउंटेन के ऊपर गोरिल्लाज वहाँ पे रहता है तो वहाँ पे हमेशा कुछ न कुछ कोहरे रहते हैं, कुछ न कुछ धुंध हमेशा रहता है। बट अगर हम लोग दूसरे मीनिंग पर चलें, जैसे कि धुंध में कोई भी चीज़ क्लियर नहीं दिखाई देती है, तो इस तरह से हम लोग देख सकते हैं कि राइटर जो हैं, ऑथर जो हैं, वो कहना चाहती हैं गोरिल्ला का भविष्य कैसा है, वो धुंध में है, वो भी क्लियर नहीं है। इसे हम स्टोरी कहें या dian fossey की स्ट्रगल कहें, जो भी हो, लेकिन ये सब स्टार्ट होता है 1963 में, जब वो एक ट्रिप पे जाती हैं अफ्रीका। चूँकि उन्हें एनिमल्स से काफ़ी प्यार होता है और वो 8000 डॉलर का लोन लेके अफ्रीका ट्रिप पे जाती हैं। वहाँ पे उनका मदद करता है एलन रूट और जॉन, जो कि किसी डॉक्यूमेंट्री पे फोटोग्राफी वहाँ पे कर रहा होता है। ये दोनों उनकी काफ़ी मदद करता है और यहीं से उन्हें गोरिल्लाज के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिलता है और इंटरेस्ट भी आने लगता है। एलन रूट और जॉन का एक वहीं का लोकल ट्रैकर होता है, एनिमल ट्रैकर, उसका नाम होता है सैन वैकवी। ये भी काफ़ी हेल्प करता है इनका गोरिल्ला को ट्रैक करने में। यहाँ से जब वो रिटर्न जाती है अमेरिका तो पहले तो वन ईयर कंटिन्यूसली वर्क करती हैं अपने वो एट थाउजेंड डॉलर के लोन को ख़त्म करने के लिए, और इसी दौरान वो कई आर्टिकल भी लिखती हैं गोरिल्ला के ऊपर। अब ये सारी चीज़ें जो थी उनकी लाइफ के गोरिल्ला से जुड़ी हुई, इनसे उन्हें काफ़ी मदद मिलता है आगे के रिसर्च में उन्हें प्रोजेक्ट मिलने में। चूँकि वो डॉक्टर लैकी के एक स्पीच में सुनती हैं कि नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी की तरफ से एक रिसर्च होने वाला है, लॉन्ग टर्म रिसर्च गोरिल्ला के लाइफ के ऊपर। डॉक्टर लैकी के मदद से ही उन्हें वो प्रोजेक्ट मिल जाता है। फिर वो दिसंबर 1966 में पहुंचती हैं अफ्रीका। यहाँ पे एक कंट्री होता है रुआंडा नाम का, अफ्रीकन कंट्री, जहाँ पे ये आती हैं। और ये इस कंट्री में एक जगह होता है, एक माउंटेन होता है, विरुंगा रेन फॉरेस्ट माउंटेन। इसी पे गोरिल्लाज पाया जाता था और ये अपने साथ लेके आती हैं सैन वैकवी को, जो कि प्रीवियस टाइम इनकी काफ़ी मदद किया रहता है। चूँकि वो एक लोकल ट्रैकर रहता है इसलिए उसे काफ़ी कुछ पता रहता है एनिमल्स के बारे में। सैन वैकवी इनकी पूरी जर्नी में काफ़ी मदद करता है। फर्स्ट टाइम जब इनका आई कांटेक्ट होता है गोरिल्ला से, तब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस होता है 150 फीट, यानी कि 150 फीट के दूरी पे होता है गोरिल्ला। तभी क्या होता है कि एक सिल्वर बैक और एक फीमेल गोरिल्ला, सिल्वर बैक क्या होता है कि एक मैच्योर मेल गोरिल्ला जो होता है कि जो कि नॉर्मली लीडर होता है अपने ग्रुप का, उसको हम लोग बोलते हैं सिल्वर बैक। तो एक सिल्वर बैक और एक फीमेल गोरिल्ला इनकी तरफ तेज़ी से आने लगता है। गोरिल्ला क्या करता है कि नॉर्मली तेज़ी से अपने पैर पटकते हुए तेज़ी से आगे बढ़ता है और अपने छाती पे हाथ मारते हुए आता है। ऐसा करके वो सामने वाले को डराने की कोशिश करता है। ऐसा करते हुए वो दोनों इनकी तरफ तेज़ी से बढ़ रहा था। अब ये जल्दी में वहाँ से किसी तरह अपनी जान बचा के भागते हैं। करीब एक महीने के बाद इन दोनों के बीच का डिस्टेंस रह जाता है 60 फीट। अब धीरे-धीरे इनसे गोरिल्ला के ऊपर डर खत्म हो रहा था। इसके बारे में Dian Fossey कहती हैं कि अब गोरिल्ला उनसे ज़्यादा नहीं डर रहा था, शायद इसलिए क्योंकि उनका जो फेस का बनावट है वो भी उन्हीं के जैसे है। फिर एक बार क्या होता है कि एक ग्रुप होता है गोरिल्ला का, वो करीब 50-60 फीट की दूरी पे होता है, लेकिन उनमें से दो गोरिल्ला आगे बढ़ता है इनके तरफ, करीब 20 फीट की दूरी तक आता है और ये बिना डरे एक सीरियस फेस बना के बैठी रहती हैं। तभी वो दोनों गोरिल्ला क्या करता है कि सडनली काफ़ी तेज़ी से दौड़ते हुए इनकी तरफ आता है, अपनी छाती पे हाथ मारते हुए, एकदम तेज़ी से पैर पटकते हुए, पेड़ वगैरह को तोड़ते हुए इनकी तरफ दौड़ता है, जैसे कि वो सामने वाले को डरा रहा हो। बट इस बार ये क्या करती हैं कि भागती नहीं है, बल्कि एक सीरियस फेस लेके बैठी रहती हैं और उल्टा गोरिल्ला को ही ये डराने का कोशिश करती हैं एक हॉरिबल फेस बना के। तभी क्या होता है कि गोरिल्ला बगल में आता है और पास में आके शांति से बैठ जाता है और पत्ते तोड़ के खाने लगता है। इस तरह से धीरे धीरे गोरिल्ला इनके साथ काफ़ी फ्रेंडली बिहेव करने लगता है। एक्चुअली ये करती क्या थी कि डेली गोरिल्ला के ग्रुप में जाके उसके पास में बैठा करती थी, जैसे पत्ते तोड़ के खाने की एक्टिंग किया करती थी, अपने बालों में उंगली से खुजाया करती थी, एक तरह से कॉपी करने का कोशिश करती थी उन गोरिल्लाज की, उनके जैसे आवाज़ें निकाला करती थी। इससे धीरे धीरे क्या हुआ कि गोरिल्ला के अंदर जो डर था वो समाप्त होते गया। इसलिए इनके बारे में कहा जाता है कि इतना करीब से गोरिल्ला पे आज तक किसी ने रिसर्च नहीं किया था। इनका पूरा लाइफ मात्र दो वर्ड डिफाइन कर सकता है। पहला तो हो गया प्राइमेटोलॉजिस्ट, जो कि अभी तक हमने देखा। दूसरा है कंजर्वेशनिस्ट, यानी कि किसी भी चीज़ का, कोई भी प्राकृतिक चीज़ है उसको संरक्षण देना, उसकी रक्षा करना। तो गोरिल्ला के ऊपर तो इन्होंने रिसर्च कर लिया, अब बात आती है उसको संरक्षण देने की। ये काम ये कैसे करती हैं अभी हम लोग समझेंगे। फिर एक दिन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1977 इनके फेवरेट गोरिल्ला डिजिट को मार दिया जाता है वहाँ के लोकल शिकारी के द्वारा। ये लोग डिजिट को देख ही रहे होते हैं कि इनका एक आदमी थोड़ी दूरी से चिल्लाता है, शिकारी शिकारी, ज़ोर ज़ोर से, और ये लोग उधर भागते हैं। इनके हाथ में एक गन होता है, ये गन चलाते हुए उस तरफ दौड़ती हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग तो नहीं पकड़ा पाते, लेकिन उनमें से एक यहाँ पे बताया गया है कि ट्वा ट्वा ट्राइब का वो आदमी रहता है, वो छोटा सा बच्चा रहता है। जैसे नॉर्मली हम लोग के यहाँ जनजाति होती है, आदिवासी जनजाति, उसी तरह वहाँ पे भी ट्वा करके एक जनजाति है। उसी जनजाति से बिलोंग करने वाला एक बच्चा रहता है जो कि पकड़ा जाता है। अब ये लोग उनसे काफ़ी इन्वेस्टिगेट करते हैं, उनसे काफ़ी पूछताछ करते हैं कि तुम लोग ऐसा क्यों करते हो वगैरह वगैरह। तो उसी इन्वेस्टिगेशन में इन्हें पता चलता है कि हुतू प्रजाति का, हुतू जनजाति का कोई एक मर्चेंट है, कोई एक व्यापारी है जो इनसे गोरिल्ला के हाथ और सर खरीदा करता है और उसके बदले अफ्रीकन करेंसी में उसे करीब बीस डॉलर देता है। और वो मर्चेंट, वो व्यापारी क्या करता है उसका कि जो वहाँ पे टूरिस्ट आते हैं घूमने के लिए उसको वो बेचा करता है। जैसे कि होता है ना, हम लोग कहीं घूमने जाते हैं तो हम लोग वहाँ का जो एक यादगार चीज़ होता है वो रखना चाहते हैं, तो उसी के रूप में वो उसे बेचा करता था। क्योंकि वहाँ पे 1920 से ही किसी भी जानवर का शिकार करना इलीगल हो चुका था, फिर भी वहाँ पे जो लोकल गार्ड्स थे उसे कुछ पैसे दे के वहाँ पे शिकार किया जाता था और जो भी लोगों को वहाँ पे पकड़ के रखा जाता था उसे वो कुछ पैसे लेके छोड़ दिया करता था, जिसको इन्होंने ख़त्म करवाया। वहाँ पे एक मिलिट्री रैंक के ऑफिसर को इन्होंने जाके सारी बातें बताई और फिर उसे ज़बरदस्ती वहाँ पे लाया गया। अब मिलिट्री रैंक का ऑफिसर वहाँ पे आता है अपने तीन कमांडोज के साथ और उस बच्चे को लेके चले जाते हैं। इसके बारे में Dian Fossey कहती हैं कि उन-, उनके लिए ये डिसीजन लेना काफ़ी टफ था। एक तरफ डिजिट जो कि उनका फेवरेट गोरिल्ला था, तो दूसरी तरफ वो छोटा सा बच्चा था, लेकिन वो ये सोच के उसे ले जाने देती हैं कि इससे दूसरे लोगों में भी संदेश जाएगा, एक मैसेज जाएगा कि अगर उन्होंने किसी भी एनिमल को मारने की कोशिश की तो उन्हें भी इस तरह जेल हो सकता है। इस तरह से वहाँ पे एक एंटी पोचिंग पेट्रोलिंग भी चालू करवाया जाता है, जिसके लिए इन्हें डिजिट फंड भी मिलता है। डिजिट इनका फेवरेट गोरिल्ला के नाम से एक फंड इन्हें दिया जाता है, जिससे कि वहाँ पे जो कमांडोज थे वो वहाँ पे पेट्रोलिंग स्टार्ट करते हैं और किसी भी पोचर को पोचिंग करने से, शिकार करने से रोकते हैं। और ये वहाँ पे अपना एक रिसर्च सेंटर भी स्टार्ट करती हैं। वहाँ पे ये शिकार करना तो रुकवा देती हैं, लेकिन इसका नतीजा ये होता है कि 1985 में इनका किसी के द्वारा मर्डर कर दिया जाता है और ये मर्डर आज तक एक मिस्ट्री है, एक रहस्य है। आज तक ये पता नहीं चल पाया है कि किसने उनका मर्डर किया था। लेकिन उन्होंने जो कंट्रीब्यूशन दिया गोरिल्ला के ऊपर रिसर्च में, वो बिल्कुल ही अनोखा है। और उनके इस फ्रेंडली रिसर्च का ही नतीजा होता है कि जब वो 3 साल के गैप के बाद अमेरिका से अफ्रीका आते हैं, तब जो पुराने गोरिल्ला होते हैं वहाँ पे वो सारे उनको पहचान लेते हैं और ऐसे रिएक्शन देते हैं जैसे वो कोई जानवर नहीं हो बल्कि कोई इंसान हो। हालांकि जब उनका मर्डर कर दिया जाता है तब उन्हें वहीं पे दफनाया जाता है जहाँ पे डिजिट को दफनाया गया था। डिजिट के बगल में ही उन्हें भी दफना दिया जाता है। इनके लाइफ के ऊपर इसी बुक के नाम से एक मूवी भी बन चुकी है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि वो आप ज़रूर देखें। यूट्यूब पे तो उसके लिए आपको कुछ पैसे मांगे जाएंगे, लेकिन अगर आप हमारे Telegram group को ज्वाइन करते हो तो वहाँ पे मैं आपको लिंक दे दूँगा जहाँ से आप फ्री में इस मूवी को देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं अपना ये वीडियो समाप्त करता हूँ। Thank you so much.